जय श्री राम प्रेमी भक्तों, बंधुओं, भजन या नाम जप क्यों जरूरी है? भजन और नाम जरूर नाम जप इसलिए जरूरी है कि भजन से, नाम जप से हमारी आंतरिक शुद्धि होती है, मन शुद्ध होता है, मन निर्मल केवल और केवल भजन या नाम जप से ही हो सकता है और कोई तरीका है ही नहीं। और जब तक मन हमारा शुद्ध नहीं होगा, निर्मल नहीं होगा, हमें दुख ज़्यादा और सुख कम प्राप्त होंगे। क्योंकि जब मन अशुद्ध होगा तो वह सही निर्णय, सही विचार नहीं करेगा। और जब हम मन से भजन करेंगे, नाम जप करेंगे, तो हमारा मन शुद्ध होगा। और जब मन शुद्ध होगा तो वह विचार भी सही लेगा, सही विचार आएंगे। इसलिए हमारे संतों ने, महापुरुषों ने भजन पर, नाम जप पर इतना जोर दिया है, क्योंकि हमें सुखी रहने का और कोई तरीका नज़र आता ही नहीं है। वैसे तो पूजा पाठ करने वाले हैं, उनको भी सुख प्राप्त होता है, लेकिन बहुत कम। लेकिन भजन और नाम जप जो करते हैं उनको ज़्यादा सुख प्राप्त होता है, दुख बहुत कम होता है। और जैसे जैसे भजन में, नाम जप में हमारा अभ्यास बढ़ता है, ऐसे ही ऐसे हमारा मन सही विचार लेता है और सही हमें दिशा देने का प्रयास करता है। और जब हमारा मन पूरी तरह से नाम जप में, भजन में लगने लग जाता है हमारे अभ्यास के द्वारा, तो वह निर्मल हो जाता है और उससे हमारे सारे कार्य बनने लगते हैं। और सारे कार्य बनते बनते हमें उस परमात्मा की तरफ बढ़ने का सौभाग्य प्राप्त होता है। और एक समय ऐसा भी आता है कि हमें उस परमात्मा की प्राप्ति हो भी जाती है, क्योंकि कितने ही भक्तों ने, साधकों ने Naam Jap के द्वारा ही उसे पाया है, क्योंकि इस संसार में नाम ही सब कुछ है। सृष्टि के कण कण में नाम समाया हुआ है। तो आप पहले भजन करें और फिर नाम जप करें तो आपको सुख, शांति, समृद्धि और यहाँ तक कि आपको परमात्मा तत्व की भी प्राप्ति जरूर होगी। हम आशा करते हैं कि आप पहले भजन पूजा पाठ करेंगे, उसके बाद में नाम जप करेंगे। तो इसलिए हमारे को यह करना अनिवार्य है, बाकी काम अपने आप हो, होते रहेंगे। आप ऐसा जरूर करेंगे, हमारा ऐसा विश्वास है, और अपने जीवन को आनंदमय बनाएंगे। भजन इसीलिए, नाम जप इसलिए जरूरी है कि हमें इस भवसागर से पार होना है और अपने अंदर सुख शांति प्राप्त करनी है। और जी हमारी है, मर्जी आपकी है। अब हम अपनी वाणी को विश्राम देते हैं। जय श्री राम।